Hello and welcome friends, आज की विडियो पाइटन की है और पाइटन सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूँ और आज के वीडियो में हम function की बात करेंगे, function की बात हम पहले भी कर चुके हैं आज के इस वीडियो में हम addition करवाएंगे, function का use करेंगे और addition करवा के देखेंगे कि addition कैसे होता है, तो चलिए start करते हैं, सबसे पहले क्या करता हूँ, एक keyword लिखता हूँ, यह keyword है, ठीक है, gap देंगे, अब यहाँ पर क्या करना है हमें, यहाँ पर हमें add करवाना है, तो यहाँ पर हम क्या देंगे, a, b, दो variable बना लिए a और b, a और b को ही तो add करना है, यहाँ पर लगा दिया colon, एंटरफ्रेस किया, एंटरफ्रेस करके जैसे ही यहाँ आएंगे, तो अब हम लिखता हूँ, print, print लिखा, और यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हमें देना है, जै कि हम addition करवा रहे है, that's why a plus b दे दिया हमने, और close किया इसको, close करने के बाद क्या करना है, अब हम क्या चाहते है, यह program हमारा बन गया, जी हाँ, program बन गया, अब यहाँ पर हम इसे save कर लेते हैं, तो यहाँ पर चलके fund.py यही नाम दिया हमने, इसी नम से save कर लेता हूँ, run कप करवाना है, जब आप इसको call, देखिए function को call करना, function तो हमने बना लिया, अब इसको call करना है न, तो call कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे add, ठीक है, और किसको add कराना चाहते है, बताईए, यह से 300 add कराना चाहते है, कॉमा 80 add कराना चाहते है, यह लिख 80 आगया clear है चलिए अब हमें 300 और 80 को एड़ नहीं कराना है अटा देते हैं इसको चलिए अब हमें किसको किसको एड़ कराना है यहाँ पे 3.7 और 80 को एड़ कराना है ठीक है अब इसको save कर लेता हूँ और फिर यहाँ से run कर देता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं इन दोनों को एड़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है 83.7 आ रहा है 80 और 3.7 को एड़ करना है ठीक है इसी तरह से कुछ और भी एड़ कराना हो जैसे माल लीजिए यहाँ पे मैं कर देता हूँ minus 80 ठीक है minus 80 और plus 80 को add कराना है तो देखी क्या आता है answer 0 ठीक है तो इस तरीके से आप function का use कर सकते हैं अच्छा इसमें आप एक काम कर सकते हैं जैसे माल यह addition के लिए हमने यहाँ पे दिया है ठीक है आप enterprise करके नीचे आईए अगर आप चाहते हैं कि division भी करे यह division के लिए भी दे सकते हैं तो यहाँ singulated comma add double comma लगाईए यहाँ है that division is जो भी ठीक है comma a upon b होता है तो a upon b कर दिया दो ही तो variable है a upon b कर दिया हमने अब इसको close कर दिया अब यहाँ से क्या करता हूँ यहाँ से इसको save करता हूँ ठीक है और यह हटाता हूँ यह थोड़ा आपको समझ में भी नहीं आएगा division करिंग अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हमने 60 ठीक है और 60 को divide कर रहा हूँ 2 से अब देखते हैं यहाँ पर क्या आता है यहाँ पर add लिखा हुए लेकिन यह ध्यान दीजेगा यह add नहीं है यह divide है ठीक है तो यहाँ पर इसको change कर दे लिख दिए अगया है यहाँ पर अब यहाँ पर भी हमें calculate देना होगा तो यहाँ पर calculate यह दे दिया हमने अब यहाँ पर profile पे जाईते और यहां से दीजिए, the multiplication is, यह लिख दिया, कौमा दिया, a into b करेंगे, multiplication के लिए, clear है, यह दे दिया हमने, अब इसको save करना है, तो यहाँ से जाए और इसको save कीजिए, और फिर run पर जाए और यहाँ से run करवा दीजिए, तो यहाँ पर देख सकते है, multiplication भी करके दे रहा है, देखी, rewrite नहीं दे रहा है, तो इस तरीके से करके आप कर सकते हैं, ठीक है, easy है, कोई दिकत नहीं, अब subtraction भी कर लेते हैं, ठीक है, subtraction को छोड़ना, उसको भी करी लेते हैं, तो यहाँ पर आए, फिर लिखा print, और फिर यहाँ पर देंगे, चलिए, डबने टोट कॉमा इस बार लगाता हूँ, आपके मन में confusion जो है, वो भी दूर हो जाएगी, the subtraction is, यह कर दिया, अब यहाँ पर क्या देना है, a-b, बस a-b दे दीजे, हो गया काम, यह हो गया काम, अब यहाँ पर इसको मैं करता हूँ, और अब run करता हूँ, 5 भी प्रिस कर सकते हैं, run करने के लिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, the subtraction is 58, subtraction आए हो, 58, तो 60 में से 2 माइनस करेंगे, तो 58 ही तो होगा, तो इस तरीके से करके, आप subtraction भी कर सकते हैं, division भी कर सकते हैं, multiplication भी कर सकते हैं, जीतनी बाद, आप जाए, यहाँ से change कर लिए, ठीक है, मा लिजे यहाँ पर चाहिए, हमें, 700, 7500, 7500 and 2, आप देखिए यहाँ पर, आप यहाँ पर देखिए कमाल, यहाँ पर कहा है, इसको run करवा दिया, तो यहाँ पर देखिए, addition, division, subtraction, multiplication, सब कुछ हो के आ रहा है, देख सकते हैं आप, तो उमीद करता हूँ कि इस वीडियो से function का concept, कम से कम starting point of view से जरूर clear हो जाएगा, वीडियो पसंद आए, तो से share करें, thank you for watching this video.